Hello everyone, today we'll talk about inherited metabolic liver disease. तो इसमें हम लोग चार पढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Hemochromatosis के बारे में। इसका मतलब होता है आयरन का ओवरलोड होना, एक्सेसिव आयरन की एब्जॉर्प्शन की वजह से आयरन का ओवरलोड होना। इनहेरिटेड पढ़ रहे हैं हम लोग, लेकिन ये एक्वायर्ड भी हो सकता है। एक्वायर्ड जब होता है तब होता है कि मल्टीपल कोई इंसान ट्रांसफ्यूजन्स ले रहा है तो फिर उसके अंदर आयरन का लोड बढ़ जाता है। पेरेंटल ट्रांसफ्यूजन्स की वजह से एक्वायर्ड में भी उसका इंक्रीज़ हो जाता है। जैसे कि उसको कोई प्रॉब्लम है, थैलेसीमिया है, कोई ऐसी ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम है जिसकी वजह से उसको मल्टीपल ट्रांसफ्यूजन्स लेने पड़ रहे हैं, तो दैट इज़ एक्वायर्ड Hemochromatosis. तो नॉर्मली हमारे अंदर आयरन कितना होता है, तो that is two to six grams, जिसके अंदर में से पॉइंट फाइव ग्राम्स जो है वो हिपैटोसाइट्स के अंदर स्टोर होता है। अब हमारे अंदर इतना कम एब्जॉर्प्शन क्यों होता है? हम लोग कितना आयरन लेते हैं उसमें से सिर्फ ये टू टू सिक्स ग्राम्स ही एब्जॉर्प्शन होती है। क्यों ऐसा होता है? हमारे अंदर एक प्रोटीन होती है that is known as hepcidin. Hepcidin जो होती है that is a negative regulator of intestinal iron uptake. मतलब हमारा इंटेस्टाइन जब आयरन की एब्जॉर्प्शन करता है उसको नेगेटिव रेगुलेट करता है, मतलब उसे रोकता है कि भाई थोड़ा ले, ज़्यादा मत ले। उस प्रोटीन का नाम है हेप्साइडिन। ये हमारी बॉडी के अंदर होती है। लेकिन जब हमारे अंदर आयरन का ओवरलोड होगा तब यही प्रोटीन के अंदर म्यूटेशंस आएंगी। सो that is, हमें पैथोजेनेसिस पता लग गई कि म्यूटेशंस किस में आ रही है, हेप्साइडिन की में, कि वो कम हो रहा है और उसकी वजह से एब्जॉर्प्शन जो है आयरन की ज़्यादा हो रही है इंटेस्टाइन में। अब ये जो हेप्साइडिन है ये कौन से जीन, कौन सा जीन इसे बनाता है, तो that is H F E gene, that is H F E gene जो कि क्रोमोसोम नंबर सिक्स पे होता है। H F E gene, chromosome six, hepcidin, ये तीन चीज़ें याद रख लो। ये जो है ये प्रॉब्लम कि एच एफ ई जीन की वजह से जो हेप्साइडिन कम हो रहा है, ये वाली प्रॉब्लम हेरिडिटी वाली केस में सेवेंटी परसेंट पेशेंट्स में आती है। क्योंकि एक्वायर्ड में तो हमने बोला ना ट्रांसफ्यूजन ज़्यादा हो गई इसीलिए हम लोग ज़्यादा उसको मिल रहा है, लेकिन हेरिडिटी के केस में ये जीन की जो प्रॉब्लम आ रही है वो सेवेंटी परसेंट केसेस में आती है। अब आयरन जब इंक्रीज़ होगा तो वो कहाँ कहाँ डिपॉजिट होगा? वैसे तो काफ़ी जगह है, मेनली हम बोल देंगे लिवर, पैंक्रियाज और स्किन में डिपॉजिट हो जाता है जब ज़्यादा हो आयरन हो जाता है। आयरन जब ज़्यादा होता है तो क्या प्रॉब्लम आती है हमारी बॉडी के अंदर? तो वो क्या करता है, लिपिड की परऑक्सीडेशन, स्टिलेट सेल्स जो होते हैं ना हमारे लिवर के, जो कि हमारे फाइब्रोब्लास्ट्स होते हैं मॉडिफाइड, वो भी स्टिमुलेट हो जाते हैं। आयरन स्टिमुलेट करता है स्टिलेट सेल्स को, जिसकी वजह से ऑब्वियसली फाइबर्स, कोलेजन वगैरह की फॉर्मेशन होगी ज़्यादातर। और रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ बनती हैं, क्योंकि हमने बोला आप यहाँ पे लिपिड परऑक्सीडेशन हो रही है रेडिकल, तो वैसे ही रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ बनेगी और उसकी वजह से हमारे सेल में डैमेज होगा, डीएनए में डैमेज होगा। तो हमारा जो आयरन है वो ऐसे ही नहीं रहता हमारी बॉडी के अंदर, एक प्रोटीन है हीमोसिडरिन, उसके साथ मिलकर रहता है, हीमोसिडरिन कॉम्प्लेक्स बना के रखता है। तो हमारे अंदर जब आयरन का ओवरलोड हो जाता है तो टिश्यूज़ के अंदर डेपोजिशन होती है हीमोसिडरिन की, हीमोसिडरिन की डेपोजिशन होती है। कहाँ कहाँ हो सकती है?
लिवर में सबसे ज़्यादा, then pancreas, myocardium, pituitary gland, adrenal gland, thyroid gland, parathyroid, skin, कोई भी दो तीन याद, वैसे तो मैंने आपको बोला है लिवर, पैंक्रियाज, स्किन याद रख लो, लेकिन बिकॉज क्लिनिकल फीचर्स में आ, बाकी सारे भी आते हैं, जैसे कि मायोकार्डियम हो गया, पिट्यूटरी ग्लैंड, एड्रिनल, पैराथायराइड, इन सब में भी प्रॉब्लम्स आती हैं, इसीलिए हल्का हल्का याद रहना चाहिए कि हाँ कि हीमोसिड्रिन की डेपोजिशन जो है और भी ऑर्गन्स में होती है। अब जब लिवर में होती है तो फिर वो गोल्डन येलो कलर के ग्रैन्यूल्स दे देते हैं, और ज़्यादा आयरन बढ़ जाए तो फिर वो एनलार्ज हो जाता है हमारा लिवर और उसके उसका जो कलर है गोल्डन येलो से चॉकलेट ब्राउन बन जाता है। So this is a change in the liver specifically. अब जब हम आयरन को स्टेनिंग करते हैं, ये हमने जो येलो ग्रैनुल्स देखे हैं ये हमने बाहर से देखे हैं कि हाँ बाहर से हमें ये दिख रहा है, चॉकलेट ब्राउन दिख रहा है, लेकिन जब हम उसे स्टेन करते हैं माइक्रोस्कोपली देखने के लिए तो that is a Prussian blue colour, that is that stain का नाम है प्रशियन ब्लू। और मॉर्फोलॉजी में हमें क्या दिखता है कि सिरहोसिस होने के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं, पैंक्रियाटिक फाइब्रोसिस, ये सब क्योंकि हमें पता है ना कि कोलेजन की फॉर्मेशन ज़्यादा हो रही है यहाँ पे, यहाँ पे हमने बोला ना कि स्टेलेट सेल्स हो रहे हैं वो ज़्यादा ज़्यादा स्टिमुलेट हो रहे हैं तो कोलेजन फॉर्मेशन हो रही है, तो फिर हो सकता है कि वहाँ पे भी ऐसी ही चीज़ें हो रही हैं जिसकी वजह से फाइबर्स डिपॉजिट हो रहे हैं। क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो मेल टू फीमेल रेशियो जो है वो है five is to one to seven is to one, मतलब कि मेल्स के अंदर ज़्यादा हो सकती है ये आयरन का ओवरलोड रादर देन फीमेल्स। क्यों? क्योंकि फीमेल्स के अंदर मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग की वजह से आयरन का ओवरलोड जो है वो कम हो जाता है मंथली। देन क्लिनिकल फीचर्स में लिवर में प्रॉब्लम आई तो हिपैटोमेगली हो गई, एब्डोमिनल पेन, स्किन में आई तो स्किन पिगमेंटेशन, कार्डियक डिसफंक्शन, उसमें एरिथमिया, तो जो डेथ्स हो सकती हैं वो कार्डियक एरिथमिया की वजह से हो सकती हैं। हाइपरग्लाइसीमिया, क्योंकि हमने बोला पैंक्रियाटिक फाइब्रोसिस या पैंक्रियाज में प्रॉब्लम आ रही है तो उसकी वजह से हाइपरग्लाइसीमिया, तो इन सब चीज़ों में जितने भी ऑर्गन्स इन्वॉल्व हैं उससे रिलेटेड एक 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 प्रॉब्लम जो है वो हम लोग ने देख ली। लेकिन अगर हम इसे अनट्रीटेड रखते हैं तो इसका जो रिस्क है हिपैटिक सेल कार्सिनोमा में इंक्रीज होने का दैट इज़ 200 टाइम्स, मतलब रिस्क बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है अगर ये अनट्रीटेड रहे एचसीसी में कन्वर्ट होने का। स्क्रीनिंग, अगर एक इंसान को है ये डिजीज़ तो स्क्रीनिंग होती है सारे फैमिली मेम्बर्स की, क्योंकि ये इनहेरिटेड है तो हो सकता है बाकियों में भी हो, तो screening is done of all the family members. So यहाँ पे आप ये पिक्चर देख लो, हमने बोला ना प्रशियन ब्लू के साथ स्टेनिंग होती है, तो ये जो ब्लू ब्लू कलर के आपको ये दिख रहे हैं deposits, these are the iron deposits hemosiderin वाले, तो this is Prussian blue stained iron deposits. So this was about hemochromatosis. Next में हम लोग अगली मेटाबॉलिक लिवर डिजीज पढ़ेंगे, that is a Wilson disease. So if you like the video please subscribe. Thank you.